मतलब कॉमन सी बात है 1,12,000 बन जाता है, कम नहीं होता। आपको ये बात समझनी है। सो आपको जब भी कभी ट्रेड भी डालनी होती है तो हमेशा मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको लग रहा है कि मुझे ट्रेड करनी है ना, तो ट्रेड हमेशा। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला हूं कि दुनिया के बेस्ट बिजनेस में से कौन सा बिजनेस है जो कि आप लोगों को करना चाहिए, और अगर ये वीडियो आपके समझ में आ गई देन डेफिनेटली आप कभी भी share market को छोड़ने वाले नहीं हो। इसके पीछे का कारण बड़ा सिंपल सा है कि कॉन्सेप्ट समझ में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते, इस कारण वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पर काम करने की कोशिश करते हैं। मैं आपको आज समझाने वाला हूँ कि क्यों आपको share market में काम करना चाहिए। देखो यहाँ पर काम करने का मेन तरीका ये रहना चाहिए कि पहले आपको लॉजिक क्लियर होने चाहिए कि भाई मुझे बिजनेस करना है तो कैसा बिजनेस करना है। नॉर्मली हम लोग जब काम करते हैं, बिजनेस करते हैं, तो बिजनेस में मेन मोटिव होता है कि हमारा पैसा बने, और दूसरा मोटिव होता है कि जो पैसा बनाया उस पैसे से फिर से पैसा बने। यही एक बेसिक लाइक कह सकते हो बिजनेस का सेटअप होता है कि एक बिजनेस रनिंग कंडीशन में है, उससे जो प्रॉफिट होते हैं उससे दूसरे बिजनेस रनिंग कराए जाते हैं, और जब प्रॉफिट आने चालू हो जाते हैं तो वो पूरी की पूरी एक कह सकते हो बिजनेस की साइकिल बन जाती है, पूरी चैन बन जाती है, पूरा इकोसिस्टम रेडी हो जाता है। क्या हमारे पास भी कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो कि हमारे पास में अवेलेबल हो, हम भी अपने पैसे से काम करा सकें, प्लस हम भी यहाँ पर सोते सोते पैसे बना सकें। आप कहेंगे सोते सोते पैसे कैसे बन सकते हैं, तो मैं आपको उसका भी आंसर देने वाला हूँ। अगर इस वीडियो में आपको ये आंसर ना मिला तो आप वीडियो को छोड़ो, आप चैनल को अनसब्सक्राइब करके जा सकते हो कि मुझे कॉन्सेप्ट आपके पसंद नहीं आए। कॉन्सेप्ट नंबर वन ये है कि कोई ऐसा बिजनेस जहां पर पैसा कमाना है, बट कमाने में ये बात ध्यान रखनी है कि वो बिजनेस ना तो कभी बंद होना चाहिए, ठीक, ना ही कभी उसके अंदर गिरावट आनी चाहिए, ना ही वो बिजनेस कह सकते हो ऐसा हो कि किसी दूसरे के कारण उस बिजनेस पे कोई इंपैक्ट आ सके। आपकी खुद की इच्छा हो तो आप करेंगे, नहीं हो तो नहीं करेंगे। नॉर्मल बिजनेस में होता क्या है, नॉर्मल बिजनेस मान लीजिए मैंने कोई दुकान ओपन की, मैंने कोई भी दुकान का मतलब कह सकते हो दुनिया भर में जितनी भी दुकानें हैं ना उनकी बात कर रहा हूँ मैं, रेस्टोरेंट, होटल्स, लाइक कोई भी ऐसी सर्विसेज, या कह सकते हो मैंने कोई भी ऐसी सर्विस, कार रेंट की सर्विस ओपन की, कोई भी बिजनेस जो नॉर्मल बिजनेस है जो आपको फिजिकली दिखाई देता है, पहले हम उस बिजनेस की बात कर लेते हैं। आप पहले कॉन्सेप्ट समझिए गेम है क्या। नॉर्मल मानो मैंने एक शॉप ओपन की, ठीक, ओपन करने पर क्या चीज़ें हो सकती हैं, क्या क्या कंडीशंस बन सकती हैं। कंडीशन ये है कि मैंने कोई प्रोडक्ट है, एक्स वाई जेड प्रोडक्ट है, और वो प्रोडक्ट मुझे मिल रहा है, ठीक है, मैंने क्या किया, मैंने वो प्रोडक्ट सौ रुपये का है, तो मुझे वो प्रॉफिट कब होगा, प्रॉफिट कब होगा ये समझो। प्रॉफिट तीन कंडीशन में होता है। पहली कंडीशन ये होगी कि मार्केट में उस प्रोडक्ट की डिमांड हो और मेरा वो प्रोडक्ट बिके, और प्रोडक्ट बिकते बिकते उसके अंदर मेरा मार्जिन है, मुझे वहां से प्रॉफिट होगा। केवल और केवल ये बात ध्यान रखना, आपको प्रोबेबिलिटी पे गेम खेलना है। प्रोबेबिलिटी पे कैसे, किसी भी बिजनेस के अंदर तीन कंडीशन बनती हैं। फर्स्ट कंडीशन होती है कि वो बिजनेस रनिंग कंडीशन में ऊपर की तरफ भागेगा, हमको प्रॉफिट्स होंगे, ठीक। और ये नॉर्मल बिजनेस की भी बात कर रहा हूं, आप अगर कोई भी काम कर रहे हो ना, आपकी दुकान है, आप कुछ भी काम कर रहे हो, आप कोई भी बिजनेस कर रहे हो, तो ये बिजनेस आपकी वाली बिजनेस के ऊपर भी इंप्लीमेंट होता है। ध्यान से समझो, कोई भी चीज हंड्रेड रुपीज की है, ऊपर गया तब मुझे वहां पे प्रॉफिट होगा। बिजनेस का फर्स्ट पार्ट ये हो गया, ठीक है, कि भाई हमारा बिजनेस जो है वो रनिंग कंडीशन में है, हमारा प्रोडक्ट बिक रहा है, लोगों को प्रोडक्ट पसंद आ रहा है, बहुत अच्छा। दूसरी कंडीशन है कि मार्केट साइडवेज हो जाए।
साइडवेज मींस आपका जो प्रोडक्ट है सेम प्रोडक्ट आपका पड़ोसी भी बेचना चालू कर दे, ठीक है, फिर उसे देख हम देखिए आगे दो दुकान आगे फिर से कोई और बेचना चालू कर दे, तो अभी जो बिजनेस आपका रनिंग कंडीशन में था ना, अब वो कंडीशन क्या है, वो बिल्कुल साइडवेज हो गया कि कोई खरीदना ही नहीं चाहता। अब वहां पे प्रॉब्लम क्या होगी, लाइक जब मार्केट साइडवेज होती है हमें कोई प्रॉफिट तो हो नहीं रहा क्योंकि बिजनेस तो ग्रो कर नहीं रहा है। दूसरी कंडीशन ये आ जाएगी कि आप दुकान खोल के बैठे हो, उसका आपको रेंट पे करना है, आपको इलेक्ट्रिसिटी का पे करना है, आपको टैक्सेस एंड चार्जेस भी पे करना है। प्लस अगर आपका प्रोडक्ट ऐसा है, मान लीजिए प्रोडक्ट है आपका मिल्क प्रोडक्ट है, लाइक कह सकते हो ऐसा प्रोडक्ट है, मिठाई की दुकान है, तो आप खुद सोचो कि उसका एक कह सकते हो टाइम वैल्यू होती है कि ये चीज़, ये प्रोडक्ट केवल इतने टाइम तक ही बेचा जा सकता है, उसके बाद में आप इस प्रोडक्ट को नहीं बेच सकते हो। तो वहां पर आपकी दूसरी कंडीशन में ही आपको ह्यूज लॉसेस भी हो सकते हैं। क्यों हो सकते हैं? क्योंकि आपका बिजनेस बढ़ गया, लोगों ने भी आपके आसपास सेम प्रोडक्ट बेचना चालू कर दिया। तीसरी कंडीशन यह है कि भाई कोई खरीदना ही नहीं चाहता आपके प्रोडक्ट को, उस कंडीशन में तो आपको खुल्लम खुल्ला लॉस तो होगा ही होगा। लॉस किस चीज का कि आपका प्रोडक्ट नहीं बिक रहा, प्लस ये वाले जो लॉसेस थे ना, ये भी आपके यहाँ इस थर्ड कंडीशन में ऐड हो जाएंगे। कैसे ऐड हो जाएंगे भाई? प्रोडक्ट की वैल्यू तो वही रहने वाली है ना, उल्टा आपका प्रोडक्ट सस्ता होता जा रहा है, खराब होता जा रहा है, टाइम वैल्यू जाती जा रही है। तो आप किसी भी बिजनेस में देखो ये कंडीशन इंप्लीमेंट होती ही होती है। कोई भी एग्जाम्पल लेके देख सकते हो। कैसे वाले एग्जाम्पल, ये तो नॉर्मल दुकान की बात हो गई। मान लीजिए मैं कोई प्रोडक्ट बेचता हूँ जिसकी वैल्यू बेसिकली मुझे पता है कि भाई ये प्रोडक्ट है, तो उसकी भी डिमांड होनी चाहिए, तभी मुझे उसकी वैल्यू मिलने वाली है। अगर उसकी डिमांड नहीं हुई, मार्केट साइडवेज हो गई, तब भी मुझे वहां पे लॉस हो रहे हैं। मार्केट अगर वहां पे उसकी रिक्वायरमेंट ही नहीं है और मेरे पास वो प्रोडक्ट पड़ा है, फिर भी उसकी वैल्यू डाउन होती जा रही है। टाइम के साथ में डाउन होती ही होती जाती है, बात ध्यान रखना। कोई कहे मैंने तो भाई ऐसा प्रोडक्ट खरीद कर रखा हुआ है, एक साल नहीं तो दो साल बाद बिक जाएगा। भाई एक बात तो बताओ, आपके प्रोडक्ट का जो प्रॉफिट था, जो आपने एक्सपेक्टेड किया था कि मुझे विद इन ईयर चाहिए, अगर वो दो साल या तीन साल में आपको मिल रहा है, तो जो आपने वहां पे अपना पैसा इन्वेस्ट किया था उस पैसे की वैल्यू तो डाउन हो गई ना। आप खुद समझ सकते हो, मान लो किसी इंसान ने दस लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट की थी एक प्लॉट के अंदर, एग्जाम्पल के तौर पर, उस प्लॉट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, कोई उसको खरीदना नहीं चाहता, ठीक है, तो दस लाख तो आपने वहां पे इन्वेस्ट कर दिए ना उस प्लॉट के अंदर, कॉमन सी बात है। अब मार्केट अगर साइडवेज रही, कोई भी वहां खरीदना नहीं चाहता, कोई प्रॉब्लम हो गई, लाइक वाटर सप्लाई प्रॉब्लम हो गई या जो भी प्रॉब्लम हुई, आपने दस लाख इन्वेस्ट किए, आज से चार साल बाद उस प्लॉट की वैल्यू अगर फिर भी दस लाख ही रह गई या ग्यारह लाख एक लाख बढ़ गई, तो आप ध्यान देने की बात है, आप कह रहे हो चलो प्रोडक्ट ऐसा है हमारा खराब थोड़ा ना होगा, प्लॉट है, बट ध्यान देने की बात आ जाती है टाइम वैल्यू के कारण। स्पेशली लोग इसको भूल जाते हैं, टाइम वैल्यू के कारण जो आपके पैसे की वैल्यू गिरी है ना, उसकी बात करें तो आपको बड़ा प्रॉब्लम वहां पे देखने के लिए मिला। थर्ड कंडीशन, थर्ड कंडीशन में मार्केट में उसे कोई लेना नहीं चाहता, तो आप क्या करोगे, अपने दस लाख के प्लॉट को कहोगे मालिक सात लाख में ही ले लो, तो आपको तीन लाख का नेट लॉस तो हुआ ही हुआ, प्लस ये टाइम वैल्यू के कारण जो आपका लॉस हुआ ना, लाइक कह सकते हो वो टाइम वैल्यू लॉस भी इसमें काउंट कर सकते हो। तो अगर आप अपने बिजनेस को भी काउंट करो, अपने बिजनेस में देखो कि क्या सच में मेरा बिजनेस भी इसी मॉडल पे वर्क करता है कि जहां पर अगर तीन कंडीशंस हैं, फर्स्ट कंडीशन सेकंड कंडीशन और थर्ड कंडीशन, तीन कंडीशन में अगर आपके पक्ष में केवल एक ही कंडीशन है कि जब भी उस प्रोडक्ट की डिमांड होगी तब मुझे प्रॉफिट होगा, और उस प्रॉफिट में भी कौन-कौन बैठा हुआ है, गवर्नमेंट भी बैठी हुई है टैक्स लेने के लिए, है ना, ये भी तो ध्यान दो, आपको वो भी तो बात ध्यान रखनी है, प्रॉफिट होगा तो। तो आपके दो तो अगेंस्ट है ना, ये वाली कंडीशन भी आपके अगेंस्ट है, आपको यहाँ पे भी लॉसेज ही देखने के लिए मिलने वाला है। मार्केट साइडवेज हो गई तो दुकान खोल के तो बैठे हो ना, और कुछ भी लॉस ना हुआ तो मेरे भाई टाइम वैल्यू का तो लॉस हो गया। आज आपकी एज 20 साल है, 22 हो जाएगी, 2 साल गए आपके, उसको कौन काउंट करेगा, क्योंकि भगवान ने वो फ्री में दी हुई है इसलिए उसको काउंट नहीं करना, लोग वही गलती कर जाते हैं। चलो जी, थर्ड कंडीशन में यहाँ तो आपका बिल फटेगा ही फटेगा, आपको ये वाला टाइम वैल्यू लॉस भी होगा और आपका जो प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू भी गिरेगी। तो आप अगर नोटिस करो, तीन कंडीशंस में से दो कंडीशन ऐसी होती है जो जहां पर आपको लॉस हो सकते हैं, ठीक, केवल एक कंडीशन ऐसी है जहां पे आपको प्रॉफिट हो सकते हैं। अगर हम नॉर्मल बिजनेस की बातें करें, नॉर्मल बिजनेस में कुछ भी आ सकता है। मैं कहता हूं एक छोटी सी टेंट की दुकान खोली आपने, आपने बोला भाई मैं काम करता हूं, मैं ना 10 लाख रुपए की टेंट की दुकान खोली, मैंने इसके अंदर सामान रखा, कुर्सी वुर्सी सब कुछ। आप सोचो आपके आसपास 2-4 दुकानें और खुल जाए, मार्केट आपके यहाँ से कोई सामान ही ना खरीदे, साइडवेज मार्केट पड़ी है। साइडवेज मार्केट का मतलब क्या होगा, आपने जो सामान खरीदा है, जो उसमें आपने 5 लाख 10 लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं, आप कह रहे हो 10 लाख चलो सामान तो पड़ा ही है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना, बट बात दो, वो 10 लाख की वैल्यू घटती जा रही है। आपने 10 लाख इन्वेस्ट किए थे, वो तो साइडवेज हो गई ना मार्केट, कुछ फायदा नहीं हुआ। प्लस आपके यहाँ से कोई सामान लेना ही नहीं चाहता, क्यों, आपका नेचर खराब है, जो भी बात है, या फिर आपके आसपास बहुत सारी दुकानें हैं, तब भी आपको लॉस होगा। प्रॉफिट केवल एक ही जगह पे होगा अगर आपके नेचर भी अच्छा है, प्लस आप अपना प्रोडक्ट भी अच्छा दे रहे हो, प्लस आपको जो प्रॉफिट होगा उसमें कौन खड़ा हो जाएगा हाथ लेके, गवर्नमेंट की मालिक हमको भी दो, समझ रहे हो। तो केवल और केवल अगर हम देखें इस जगह पे भी तो 33% चांस हुए कि आपको प्रॉफिट होगा, और इस प्रॉफिट में गवर्नमेंट भी अपना हिस्सा लेने के लिए खड़ी हो जाएगी। 33% चांस हुए साइडवेज होने के, तो साइडवेज में क्या है, आपको लॉस होगा। लॉस क्या होगा, आपने पैसा इन्वेस्ट किया है, प्लस आपका जो टाइम वैल्यू है वो धीमे धीमे जा रहा है, ठीक है, टाइम वैल्यू आपकी जा रही है, और आप पैनिक कंडीशन में क्या होगा, नॉर्मली लॉस हो रहे हैं। और तीसरी कंडीशन यह है कि आपका प्रोडक्ट ऐसा है जो खराब हो जाता है, मान लीजिए कपड़ा था, पेपर था जो होता है, कुर्सियां होती हैं, बहुत सारा प्रोडक्ट ऐसा है जो खराब भी हो जाता है, लाइक काफी सारी चीजें होती हैं, उस कंडीशन में आपको लॉस भी हो रहा है। तो थर्ड कंडीशन यहाँ पे भी आपको लॉस ही होंगे। तो अगर आपका बिजनेस है और आप उस बिजनेस में काम कर रहे हो, आप ये नोटिस करो कि आपके बिजनेस में अगर ये वाला रूल इंप्लीमेंट हो रहा है कि आपको दो कंडीशन में लॉस हो सकता है और केवल एक कंडीशन में प्रॉफिट होगा, तो आपके प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी केवल 33% हुई, हारने की प्रोबेबिलिटी कितनी हुई, 66%। ठीक, ये चीजें होती हैं। ये कोई भी बिजनेस में आप इंप्लीमेंट करके देख लो, आप छोटी सी दुकान से लेकर बड़े से बड़े मॉल तक को ओपन करके देख लो, मॉल में भी यही कंडीशन इंप्लीमेंट होगी कि लोग आएंगे, प्रोडक्ट बिकेगा तो प्रॉफिट होगा, लोग नहीं आएंगे, साइडवेज मार्केट हो गई तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, और अगर मार्केट में कोई लेना ही नहीं चाहता, कोई प्रॉब्लम हो गई तो उस कंडीशन में भी प्रॉब्लम हो जाएगी। और साइडवेज में लॉस कहाँ होगा, आपको रेंटल लॉस होगा, इलेक्ट्रिसिटी का लॉस होगा, आपकी टाइम वैल्यू लेबर लॉस होगा। समझ रहे हो, ये सारी बातें आपको समझनी है। तो ये हुआ नॉर्मल बिजनेस मॉडल जो मैं कहना चाहूंगा आपको कि नॉर्मल बिजनेस जो लोग करते हैं ना, मैं काफी टाइम देखता हूं कि share market से हम पैसा कमाएंगे, कमाने के बाद में हम क्या करेंगे, अपने आसपास ना थोड़ा सा बिजनेस डाल देंगे। अरे भाई बिजनेस डाल दोगे, लोग नॉर्मल बिजनेस को छोड़कर लोग share market में एंटर करते हैं, आप share market को छोड़कर नॉर्मल मार्केट में एंटर करने की बातें कर रहे हो। रीजन है आपको लॉजिक पता ही नहीं है। सो, अभी क्लियर हुआ ना कि 33% चांस होता है जो हम नॉर्मल बिजनेस देखते हैं ना, कोई भी बिजनेस ले लो भाई, लैपटॉप की दुकान खोल लो, फोन की दुकान खोल लो, मुझे एक एग्जाम्पल बताओ, जूते चप्पल कुछ भी हो, कहीं की दुकान हो, उसमें केवल 33% चांस है आप वहां पे जीतोगे। 66% चांस है कि आपकी मार्केट या तो साइडवेज हो जाएगी, कोई आपसे सामान नहीं लेगा तो आपके प्रोडक्ट की वैल्यू डाउन होती जा रही है, कॉमन सी बात है। वरना साइडवेज होने के साथ साथ मार्केट नीचे की तरफ गिरना चालू हो जाएगी, क्यों? आपका प्रोडक्ट कोई खरीदना नहीं चाह रहा है, तो उस कंडीशन में भी वहां पे आपको प्रॉब्लम देखने के लिए मिलने वाली है। तो ये तो हो गई नॉर्मल बिजनेस की बातें। अभी भी अगर ये बात समझ में नहीं आई, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई, सबको सब बातें समझ में आ जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी। अब मैं ऐसा बिजनेस आपको बताने वाला हूं जिसमें जीतने की प्रोबेबिलिटी 66%, हारने की प्रोबेबिलिटी, विन करने की प्रोबेबिलिटी 66%, हारने की प्रोबेबिलिटी 33%। यहाँ पे आपको लॉस देखने के लिए मिल सकता है। ये ऐसा बिजनेस मैं आपको शेयर करने वाला हूँ, ठीक। नॉर्मल सी बात है, आपको मैंने ये वाला बिजनेस बता दिया। आप देखो कोई सड़क पे खड़ा होकर मान लो केले बेच रहा है, बिजनेस की बात करो, सब्जी बेच रहा है छोटी सी, आप खुद सोचो उसने आज केले खरीदे, ठीक, अगर केले कोई नहीं खरीदता तो भी उसकी टाइम वैल्यू के साथ साथ वैल्यू खत्म हो जाएगी, ठीक। कोई केले खरीदना ही नहीं चाहता तो केले वैसे भी खराब होते जा रहे हैं, उसकी लॉस वहां पे हो रहा है। थर्ड कंडीशन, केले अगर उसको किसी को खरीदना है तो खरीद रहा है तो उसको प्रॉफिट होगा और प्रॉफिट के साथ में काम करेगा, तो जीतने की प्रोबेबिलिटी केवल यहाँ, यहाँ भी हारेगा वो और यहाँ भी हारेगा। तो इसको देखकर आपको मार्केट में कौन याद आ रहा है? यहाँ पर आपको याद आ रहा होगा ऑप्शंस बायर। यहाँ पर आपको ध्यान दे रहे होंगे आप ऑप्शन बायर के, यार ये तो ऑप्शन बायर वाली कंडीशन लग रही है। और अगर हम यहाँ पे बात करें इस जगह पे share market में क्या कोई ऐसी जगह है जहाँ पे जीतने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है? जी हाँ है, आइए आपको दिखाता हूँ कैसे। यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे हम बात करेंगे नॉर्मली, मैं नॉर्मल इंडेक्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इंडेक्स की बात क्यों कर रहा हूँ समझो। इंडेक्स की बात ये की जाए तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे ना एक 200 डेज मूविंग एवरेज लगाया और उसके बाद लगाने के बाद में मैंने बोला भाई मेरे जीतने के चांसेस कितने होंगे। सिंपल सी बात है, जीतने के चांसेस के ऊपर बातें करते हैं। सारा गेम ना देखो share market में प्रोबेबिलिटी पे है। अगर आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी आती है ना, आपको पता है लॉजिक क्या है, देन डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होंगे, नहीं होंगे रीज़न है उसके पीछे क्योंकि आप यहाँ पे साइकोलॉजिकली स्टेबल नहीं हो तो प्रॉब्लम होगी। यहाँ पर क्या क्या चीज़ें की जा सकती हैं, अगर मैं इंडेक्स की बात करूँ, इंडेक्स के अंदर हम क्या कर सकते हैं, हम फ्यूचर को बाय कर सकते हैं।
फ्यूचर बाय करने पर क्या होगा? फ्यूचर बाय करने पर मैंने मान लीजिए यहाँ पर एंटर किया, फ्यूचर बाय करने पर फिर से वही तीन कंडीशन, share market में तीन ही कंडीशन बनती है। पहली कंडीशन, मार्केट ऊपर की तरफ जाए, तालियां, मार्केट साइडवेज हो जाए और मार्केट नीचे की तरफ गिर जाए। सो, अगर मैंने फ्यूचर को बाय किया है तो मुझे यहाँ जीतने के चांसेस कितने हैं? केवल 33% जीतने के चांस है कि मार्केट ऊपर जाए। अगर मार्केट sixty percent, sixty six percent chance है कि 33 यहाँ वाले और 33 नीचे गिरने वाले, कि 66% चांस है कि मुझे यहाँ पे लॉस देखने के लिए मिले और 33% है कि मुझे यहाँ पे विन जीतने के चांसेस बढ़े। ठीक है, अब मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पे मार्केट में जो बड़े प्लेयर होते हैं वो कभी भी ये नॉर्मल चीज़ें करके नहीं चलते हैं, ये बात ध्यान रखना। आपको ये बात समझनी है कि जो भी काम कर रहा है ना मार्केट के अंदर बड़े प्लेयर्स होते हैं वो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझते हैं, उनको मैथमेटिकल कैलकुलेशन निकालनी आती है। लाइक वो टेंथ क्लास की स्ट्रैटेजीज को लाइक कह सकते हो इलेवन ट्वेल्थ क्लास की बुक्स को पढ़कर आए हुए होते हैं, उनको ये बात पता होती है। वो इस जगह पे यहाँ पे क्या करने वाले हैं, वो यहाँ पे पता क्या करेंगे, अगर मार्केट 200 डेज के ऊपर खुली है तो उन्हें पता लगा कि भाई सबसे पहली बात है मार्केट को अप साइड में जाना चाहिए। ठीक, वो यहाँ पे गेम प्ले पता क्या करेंगे, वो कहेंगे भाई जब मार्केट अप साइड पे जानी चाहिए तो हमारा पहला तो क्लियर हो गया कि अप साइड पे मार्केट जाएगी। अगर मैं केवल अप साइड पे जाने पर केवल बाय पर ट्रेड लेता हूँ तो बाय ट्रेड होने पर तो क्या होने वाला है, केवल और केवल 33% है मैं जीतूंगा और 66% है कि मुझे लॉस होगा। यही तो बात होगी ना, चांसेस तो यही है, मार्केट साइडवेज हो गई या नीचे गिर गई तो, और केवल ऊपर बढ़ेगी तभी प्रॉफिट होगा। बट वो यहाँ उल्टा गेम खेलते हैं। उल्टा गेम क्या खेलेंगे, वो कहेंगे हम लोग यहाँ पे ना एक काम करते हैं, ऑप्शंस में काम करेंगे। वो यहाँ पे क्या गेम खेलेंगे, अगर मार्केट यहाँ पर चल रही है, मान लीजिए यहाँ पे 19,500 चल रही थी मार्केट, तो वो लोग क्या करेंगे, 19,500 की पुट को सेल करेंगे और नीचे से 19,300 की पुट को बाय करेंगे। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, असली गेम क्या हो गया, इसको बेसिकली हैजिंग बोलते हैं, नॉर्मल हैजिंग प्रोसेस बोलते हैं। ठीक है, ऐसे करके ही काम किया जाता है। अगर आप काम रियल में भी करना चाहते हो ना, मैं आपको एडवाइस देना चाहूंगा कभी भी नॉर्मल बाय करके मत चला करो मेरे भाई, कभी भी बाय करके या सेल करके मत चला करो, आपका ये गेम चेंज हो जाएगा। आपको 33% चांस होंगे जीतने के अगर आप नॉर्मल बाय करके चल रहे हो। अब क्या है, मैंने 19,500 की पुट को सेल किया और 19,300 की पुट को बाय किया फॉर हेज पर्पज, मेरा मैक्सिमम लॉस भी लिमिटेड हो गया। कंडीशन क्या बन सकती है, कंडीशन ये बन सकती है कि मार्केट भाई या तो मार्केट ऊपर की तरफ, जो मैं कह रहा था मार्केट ऊपर जानी चाहिए, सो फर्स्ट कंडीशन मार्केट ऊपर जाए तो मुझे यहाँ पे 33% जो है मेरे पक्ष में है कि मैं जीत जाऊंगा। दूसरी कंडीशन, मार्केट अगर जहां है ना वहीं खड़ी रही, जहां पर है वहीं खड़ी रही, दूसरी कंडीशन 33% चांस होते हैं ना उसके, जहां है वहां खड़ी रही तब भी मैं जीत जाऊंगा। समझ रहे हो, मैं तब भी जीत जाऊंगा। क्यों जीत जाऊंगा, ऑप्शन है भाई, धीमे धीमे प्रीमियम डिके होगा और वहां पे जो टाइम वैल्यू है मुझे रिसीव हो जाएगी। थर्ड कंडीशन क्या होगी कि मार्केट 19,500 से नीचे गिरना चालू कर दे और नीचे गिरते गिरते मैं कहता हूं 19,000 छोड़ो 16,000 पे भी आ गई ना, तब भी मेरी जो थर्ड कंडीशन है, थर्ड कंडीशन में मुझे लॉस जो है पता है वो लिमिटेड होगा।
लोग कहते हैं ना ऑप्शन सेलिंग में अनलिमिटेड लॉस होता है, वो बेवकूफ़ बनाते हैं। बेवकूफ़ क्यों बनाते हैं? ताकि आप ऑप्शन बाइंग करो। तो आप खुद समझो, तीन कंडीशन है, तीन कंडीशन में भी मेरा जो लॉस है ना वो भी लिमिटेड है, मुझे पहले से ही पता है लॉस कितना होगा, प्लस 66% चांस है कि मैं जीतूंगा, ठीक, प्लस इसके साथ में ट्रेंड मुझे पता है कि मैंने ट्रेंड के साथ काम किया। क्या आपको इतनी इंफॉर्मेशन मिलने के बाद भी क्या आप इस जगह पे काम करना नहीं चाहोगे? आप सोचो। मैं तो मैं खुल्लम खुल्ला बताना चाहूंगा, मैं जिंदगी में किसी और बिजनेस को ओपन नहीं करने वाला हूं, किसी और बिजनेस को कभी भी ओपन नहीं करने वाला हूं। रीजन उसके पीछे यह है कि जब ऐसा बिजनेस सामने दिखाई दे रहा है जहां पे नॉर्मल, मैंने नॉर्मल ना बहुत ज्यादा चीजें सोची कि भाई कौन सा बिजनेस हो सकता है, क्या चीजें कर सकते हैं, दस बीस लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं चलो यहाँ पे, बट ध्यान देने की बात आ जाती है दस बीस लाख रुपए इन्वेस्ट करने का लॉजिक क्या बैठता है? जीतने के चांसेस तो केवल थर्टी थ्री परसेंट है, हारने के चांसेस सिक्सटी सिक्स परसेंट है। और ये कोई भी बिजनेस ले लो आप, एक बिजनेस की बात नहीं कर रहा हूं मैं, जहां पे भी मैं जाता हूं ना, या जहां पे मैं कोई भी काम करता हूं, कोई भी लाइक फॉर्ब्स की जो लाइक लिस्ट होती है उनको देखना या सारी चीज़ें जो भी मैं करता रहता हूं, मैं देखता हूं कि यार थर्टी थ्री परसेंट चांस है केवल इस बिजनेस में ग्रो करने के और सिक्सटी सिक्स परसेंट चांस है लॉस होने के। ऐसा कौन सा बिजनेस है जिसमें इसको उल्टा कर सके? तो भाई एक ही चीज़ निकल कर आती है जिसको बोलते हैं share market. देखो मैं जानता हूँ बहुत सारे लोग आपने अपने आसपास देखा होगा कईयों का बिजनेस चल जाता है, लाइक बहुत अच्छा प्रॉफिट दिख रहा है, बहुत अच्छी चीज़ें हो रही है, कपड़ों की दुकान है लोगों की चल रही है, बहुत अच्छा है। सोचो मैं भी दस बीस लाख रुपए कपड़ों की दुकान में लगा दूंगा। सोचो कपड़ों की दुकान पे थोड़ा एनालाइज करते हैं कैसे, भाई मैंने क्या किया, मैंने दस लाख इन्वेस्ट किए। पहली बात तो ये पूरी सिरदर्दी, मुझे पूरा प्रोडक्ट चाहिए, ठीक है। अब क्या है, जीतने के चांस कब होंगे? जब लोग खरीदना पसंद करेंगे, ठीक। मार्केट अगर साइडवेज हो गई, किसी ने मुझसे ना खरीदा तो फंस गया मैं, खाली अपनी दुकान पे बैठ के मच्छर मारूंगा, ठीक। मार्केट कोई खरीद नहीं रहा है। प्लस दूसरी चीज क्या है, प्रोडक्ट जो है वो खराब होता जा रहा है, क्योंकि कपड़ों की चीजें हैं भाई, फैशन है तो खत्म हो जाएगा एक टाइम के बाद में, एक साल दो साल बाद उसको क्यों खरीदेगा किसी कपड़े को। तो यहाँ पे भी मेरे थर्टी थ्री परसेंट चांस है कि मैं हारूं, और अगर मार्केट साइडवेज भी रही ना तब भी मुझको लॉस हो ही रहे ना, इलेक्ट्रिसिटी प्लस मेरा टाइम प्लस मेरी दुकान का खर्चा वगैरह वगैरह, यहाँ भी लॉस, यहाँ भी लॉस, केवल प्रॉफिट कहाँ है यहाँ पे, और प्रॉफिट आते ही यहाँ पे कौन खड़ा हो गया, गवर्नमेंट भी, मालिक मुझे अट्ठारह परसेंट जीएसटी देना भूल गए क्या, समझ रहे हो, ये चीजें भी आती हैं। और यहाँ की बात करूं मैं, यहाँ पर क्या गेम चल रहा है, अगर मैं share market की बात करूं, और share market में भी वो लोग जो केवल बाय पोजीशन क्रिएट करके चलते हैं कि भाई मैं तो एक स्टॉक को बाय कर लेता हूं, आने वाले टाइम में प्रॉफिट होगा, मेरे भाई वो भी पता है किस कैटेगरी में काउंट हो रहे हैं, इस वाली कैटेगरी में जहां पे उनको केवल थर्टी थ्री परसेंट चांस है वो जीते, सिक्सटी सिक्स परसेंट चांस है उनको लॉस हो। देखो बहुत सारे लोगों को मेरी बातों से थोड़ा अजीब लगेगा, बट आप खुद अकेले में बैठ के बात सोचना, क्या बंदे ने सच बात बोली नहीं बोली, आप खुद ब खुद दिमाग लगाओ। तो अगर आपको कभी भी कोई भी इन्वेस्टमेंट भी करनी है ना, आप खुद बुद्धि लगाओ। आप अगर किसी इन्वेस्टमेंट को कर रहे हो, आपने यहाँ पे बाय किया, तो भाई आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन के हिसाब से पता होना चाहिए भाई यहाँ पे तीन चीजें हो सकती हैं, ऊपर जाएगा, साइडवेज हो जाएगा और नीचे गिर जाएगा। सो यहाँ पर अगर आपने किसी भी स्टॉक को बाय किया सौ रुपये पे, तो आप खुद सोच सकते हो मुझे प्रॉफिट कब होगा। पहला प्रॉफिट ये होगा कि मार्केट ऊपर जाएगी, तालियां, खुशी, बहुत अच्छा, मिठाइयाँ बांटो। इसी के साथ में नुकसान कब होगा, मार्केट नीचे गिर गई तो लॉस होंगे, मार्केट साइडवेज हो गई, आप कहोगे चलो कोई नहीं, साइडवेज ही तो है, सौ रुपये का स्टॉक था, दो साल बाद भी वो सौ रुपये का ही तो है, क्या हो गया, नुकसान तो नहीं हुआ? मेरे भाई हो गया नुकसान। कैसे नुकसान हो गया? सबसे पहली चीज टाइम वैल्यू। आपने अपना दो साल भी तो दे दिया ना भाई उस चीज के लिए काम करने के लिए, सिंपल सी बात है। दूसरी चीज, आपकी टाइम वैल्यू के साथ साथ पैसे की वैल्यू कम हो गई। जो चीज आज सौ रुपए की थी, दो साल बाद उसके अंदर छह परसेंट के हिसाब से देखें तो सौ रुपए वाली चीज एक सौ बारह रुपए की हो चुकी होगी, बट आपके तो सौ सौ ही हैं। अभी आपको छोटी अमाउंट लग रहा होगा कि सौ है, एक सौ बारह, बारह रुपए का तो डिफरेंस आया। भाई किसी के पास में दस लाख का फंड है तो वो एक लाख, मतलब कॉमन सी बात है, एक लाख बारह हजार बन जाता है, कम नहीं होता। आपको ये बात समझनी है। सो आपको जब भी कभी ट्रेड भी डालनी होती है तो हमेशा मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको लग रहा है कि मुझे ट्रेड करनी है ना, तो ट्रेड हमेशा छोटी सी बच्चों वाली स्ट्रैटेजी फॉलो कर लो। चाहे बच्चों वाली, क्या बच्चों वाली? भाई मैंने बोला मैं एक काम करता हूँ, ये मैं वन डे पे जाता हूँ, वन डे पे गया, वन डे पे जाने पे मैंने बोला भाई देखो मैं सबसे पहला रूल इंप्लीमेंट करना चाहूँगा। मैंने देखा कि जैसे ही कैंडल 200 डेज के ऊपर है, पहली बात तो मैं अपनी क्लियर कर लेता हूँ। देखो ये चीज़ मैं नॉर्मली बता रहा हूँ, ठीक है, आप खुद ब खुद पहले बुद्धि लगाओ। मेरा मेन मोटिव ये था कि share market से हटके कोई बिजनेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि करना चाहिए, कोई बिजनेस ओपन करना चाहिए, उड़ता तीर की आ बैल मुझे मार, ऐसे वाला सीन रखना चाहिए नहीं। मैंने यहाँ पे देखा 200 डेज के ऊपर, तो मेरा फर्स्ट डाउट क्लियर होना चाहिए कि भाई मैं ना हमेशा, मुझे यहाँ पे पता लग गया कि ये वाला जो है ना इसका ये अप ट्रेंड है, ट्रेंड मुझे पता लग गया, अब गेम खेल सकते हो। अब आप कैसे गेम खेल सकते हो, ट्रेंड पता लगा, अब आप क्या करो, या तो इसको ले जाओ वीकली के बेसिस पे, वीकली के बेसिस पे ले जाओ। ये चीज आप कर सकते हो कि भाई एक काम करता हूँ, वीकली वाली कैंडल ये रही, इसका जो लो था इस लो के ऊपर मैं क्या करूंगा, ये वाली पुट को मैं सेल करूंगा, इससे नीचे वाली पुट को मैं बाय करूंगा, ठीक, वीकली बेसिस पे। अगर मार्केट ऊपर की तरफ जा ही रही है, मुझे पता है मार्केट अप ट्रेंड में है, तो 33% तो मेरे पक्ष में है ना मार्केट, कॉमन सी बात है, ऊपर जा रही है, अप जा रही है तो पीई की वैल्यू गिरेगी और मुझे बीच का जो डिफरेंस है वो मेरा प्रॉफिट वहां पे देखने के लिए मिलेगा, सिंपल सी बात है। फिर से वही कंडीशन, सेकंड चीज क्या है, मार्केट अगर यहीं खड़ी रहती है जहां पे मैंने सेल किया, वो भी मुझे वहां पे जीतने का ही चांस है, क्यों 33% चांस होंगे मार्केट साइडवेज रहे तो साइडवेज में भी मुझे प्रॉफिट होगा, तो फिर भी मुझे प्रॉफिट हो गया। थर्ड कंडीशन है मार्केट यहां से नीचे गिर जाए, नीचे गिरने पर क्या होगा, लॉस जो होगा वो लॉस भी मुझको लिमिटेड लॉस होगा, ठीक। मैं तो कमाल की बात है, मुझे हंसी आती है सोच के, जब मैं share market की बातें करता हूं ना मेरे आसपास या मेरे रिलेटिव के सामने, वो इतने बड़े पोपट लोग होते हैं, उनको रिएक्शन कुछ ऐसा आता है, बहुत रिस्की काम है। अरे कद्दू रिस्की काम है यार, मुझे बताओ कैसे रिस्की काम है, I want to know, मुझे पता नहीं लग रहा है, मैं गलत जगह तो पंगा नहीं ले रहा हूं। आप खुद सोचो, मैं जिंदगी भर भी ये काम करके काम चला सकता हूं अपना, सच बता रहा हूं, कैसे काम चला सकता हूं भाई, मुझे दिख रहा है 66% चांस है मैं जीतूंगा, 33% चांस है मैं हारूंगा, और हारूंगा भी मतलब ऐसा नहीं कि मेरे कपड़े बिक जाएंगे मेरे भाई, वो भी लिमिटेड है। और ये बातें समझ में क्यों नहीं आ रही, कमाल की बात है, लोगों को कमाल की चीज है, ये बातें समझ में ही नहीं आ रही है कि मालिक ये कैसा बिजनेस है, ये कैसी बातें कर रहे हो आप। आप नॉर्मल चाय की दुकान खोलने की बातें तो कर रहे हो, सॉरी सॉरी सॉरी, चाय की दुकान नहीं, रेस्टोरेंट, थोड़ा प्रोफेशनल आ जाते हैं, ठीक है। आप रेस्टोरेंट खोलने की बातें कर रहे हो, वहां पे आप दस लोगों को काम पे रखने की बातें कर रहे हो, आप वहां पे लाइक अपने दस लाख रुपए इन्वेस्ट करने की बातें कर रहे हो, आप वहां पे प्रॉपर्टी की जो भी कर रहे हो, मतलब सब कुछ करने के बाद भी आपको पता है कि केवल तैंतीस परसेंट चांस है जीतने के, छियासठ परसेंट है चांस हारने के, और छियासठ परसेंट चांस हारने के मतलब पता है कितने हैं, लॉस पता कितना हो सकता है, आपके दस के दस जा सकता है, उल्टा आप पे बैंक का कर्जा भी आ सकता है। कमाल की बात देख रहे हो, यहां इंसान को करने में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये दिखाई दे रहा है बिजनेस, बट हमारा वाला बिजनेस थोड़ा दिखाई नहीं देता, छुप के रहता है, ऑनलाइन होता है, तो आप उसकी तरफ फोकस नहीं करना चाहते हो। कमाल की बात देखो, मुझे बस इतना बताइए, क्या किसी को भी, मान लीजिए आप काम कर रहे हो, क्या ये वाला बिजनेस ज्यादा सेफ लग रहा है आपको या ये वाला बिजनेस सेफ ज्यादा लग रहा है जहां पे जीतने के चांस 66 परसेंट, हारने के चांस 33 परसेंट, हारोगे कितना, लिमिटेड लॉस पहले ही पता है बिकॉज हेज पोजीशन बनाई हुई है। ये वाला बिजनेस करते हैं अमीर लोग, सच बता रहा हूँ, अमीर लोग। आपने कभी नहीं देखा होगा कि वो लोग ढाबा खोलेंगे, वो लोग रेस्टोरेंट खोलेंगे, वो लोग कह रहे हैं हम तो जी टिफिन का काम कर लेंगे, पैसा कमाना है, पैसा कमाना है। वो लोग ये काम नहीं करेंगे, मुझे पता है, रीजन है उसके पीछे, उनको ये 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 चीजें समझ में आ गई होंगी यार। और वो बातें बुक्स में नहीं बताई जाती। ये बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये बातें बुक में नहीं समझाई जाएगी। हर बंदा आपको यही कहेगा स्टॉक बाय करना है कर लीजिए। मैं आपको एडवाइस देना चाहूंगा भाई स्टॉक भी बाय मत करा करो, सिंपल सी बात है। जब से मुझे लॉजिक समझ में आया ना यार, ये 66 परसेंट वाली बात तो बड़ी मस्त है, मुझे पहले किसी ने क्यों नहीं बताई, कॉमन सी बात है। क्यों किसी को आधों को तो पता ही नहीं होती, उनको तो share market ही जुआ लगता है। कमाल की बात है, वो हमें जुआरी समझते हैं, बट कोई बात नहीं, हम तो जुआरी अच्छे। मैं तो ये बात बोलना चाहूंगा, ये कॉन्सेप्ट मुझे समझ में आ गया ना, बात खत्म। मुझे इससे ज्यादा कोई लेना देना, किसी को बताना समझाना नहीं है, जिसको समझ में आता हो आ जाए। आप यहाँ पे खुद समझो, किसी भी स्टॉक में हम काम करना चाहते हैं, ठीक, मैं ये बार बार क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इतनी सी बात हम लोगों को समझ में नहीं आ रही है, तो भाई हमारे एजुकेशन सिस्टम पे मुझे शक है कि भाई ये ये इतनी सी बातें समझ में नहीं आ रही है कि 33 परसेंट चांस है। आपने मान लो निफ्टी में यहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया, आपने बाय किया, तो बाय केवल मत करो, बाय करोगे करने पर क्या होगा, आपको ऊपर की तरफ जाने पर ही प्रॉफिट होगा। मार्केट साइडवेज हुई तब भी आपको लॉस देखने के लिए मिल सकते हैं, मार्केट जब डाउन हो जाएगी तब भी आपको लॉस देखने के लिए मिल सकते हैं। क्यों करना चाहते हो चीजें? आप ऑप्शन पे फोकस करो। अमीर लोग भाई इसी पे ही फोकस करते हैं, म्यूचुअल फंड इसी चीज पे फोकस करते हैं। उनको पहले से ही पता है कि मालिक मुझे कितना प्रॉफिट होगा, उनको पहले से ही पता है कि मुझको कितना लॉस होगा, उनको पहले से ही पता है कि मेरे जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी है। और फिर भी अगर कोई बेवकूफ इंसान इन चीजों को, stock market को जुआ बोले, तो भाई ये वीडियो उसकी तरफ फेंक के मारना कि जरा इसको देख और फिर बता ये जुआ है या जो तुम कर रहे हो वो जुआ है। कमाल की बात, हंसने वाली चीज है, मतलब हंसी आती है सोचकर, इतने ऐसा कॉन्सेप्ट समझने में इतनी दिक्कत कैसे हो सकती है किसी को कि भाई जिसमें चांसेस तुमको दिख रहे हैं मैथमेटिकली, मैं प्रूफ करके दिखा रहा हूं कि 66% चांस तुम्हारे जीतने के, 33% तुम्हारे हारने के, हारने में भी आपको लिमिटेड लॉस दिखाई दे रहा है, ठीक। वो बिजनेस आपको जुआ दिखाई दे रहा है, और वो बिजनेस जहां 33% चांस है जीतने के, 66% चांस है लॉस कराने के, और लॉस भी कितना हो सकता है, पूरा का पूरा कैपिटल भी गायब हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, प्लस आप पे बैंक का कर्जा भी आ सकता है। ये आपको बिजनेस दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? यहाँ पे आप फिजिकली जा सकते हो, यहाँ की बात करें तो यहाँ आप फिजिकली नहीं जा पाते हो। ये प्रॉब्लम है हमारे इंडिया में, प्लस हमारे एजुकेशन सिस्टम के अंदर, क्योंकि हमारे एजुकेशन सिस्टम में यही चीज़ दिखाई जाती है, जो दिखता है वो बिकता है। बट यहाँ पर ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं होता। अगर आप सच में share market को ढंग से इज्जत देते हो तो वो इज्जत आपको देगा। मुझे बस इतनी सी बात समझ में नहीं आती कि लोग कहते हैं लॉस अनलिमिटेड है। कौन है बेवकूफ़ लोग हैं वो, मुझे मुझे हंसी आती है सोचकर, वो कौन लोग हैं जो कहते हैं share market में बहुत रिस्क होता है। कद्दू रिस्क होता है, मुझे रिस्क गिनवा दो, मैं शर्त लगा कह सकता हूँ, मुझे रिस्क गिनवा दिया ना आपने कि यहाँ पे ये वाला रिस्क है, मैं बता सकता हूँ। बता भाई मुझे रिस्क कैसे हुआ, कौन सी बुक पढ़ी थी तुमने? केवल और केवल देखो, बुक पढ़ने से अगर एजुकेशन आ जाती तो पता नहीं क्या होता, बट मेरे हिसाब से इस कॉन्सेप्ट के ऊपर अगर आप काम कर रहे हो, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया ना मेरे भाई, सो आई डोंट थिंक कि आपको कुछ और समझने की ज़रूरत है। केवल बाय पोजीशन नहीं लेनी है। क्यों नहीं लेनी मैंने बताया। मान लो मैं यहाँ पे जाता हूँ, मैं यहाँ पे देखता हूँ एस बी आई। मैं आपको बताना चाहूँगा एस बी आई मेरा पहला स्टॉक था जो लाइफ में मैंने पहली बार ट्रेड की थी और बत्तीस रुपये का मुझे प्रॉफिट हुआ था, और वो ज़िंदगी भर अब मुझे याद रहने वाला है। आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ, मान लीजिए मैंने यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे इसको ओपन किया, मैं बोलता हूँ भाई वन डे पे मैं काम करना चाहता हूँ। मैंने देखा कि मान लो 200 डेज़ के ऊपर कैंडल बनी। अब क्या है, मैं यहाँ पे सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट लगाना चाहूँगा। अगर मैं यहाँ पर इसे बाय करता तो मैंने मान लीजिए छः सौ रुपये के ऊपर हज़ार शेयर बाय किए, टोटल मेरा छः लाख का इन्वेस्टमेंट हो गया, ठीक है। चलो जी, छः लाख इन्वेस्ट हो गए। अब छः लाख से ऊपर की तरफ आया है, सात सौ बहत्तर हो गया, तो छः लाख से मेरे सात लाख बावन हज़ार बन जाते अगर मेरे हज़ार शेयर होते, ठीक। जीतने के चांसेस कितने हैं इसके अंदर, 33%। ध्यान से समझना, केवल बाय करने वाले लोग, देखो मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, मैं तो केवल आपको लॉजिक समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जिसको समझ में आ जाए तालियां, नहीं आए कोई दिक्कत की बात नहीं भाई, सॉरी टाइम पास कर दिया मैंने आपका। चलो जी, दूसरी कंडीशन सोचो मार्केट यहीं साइडवेज हो जाती, उस कंडीशन में यहाँ से लेकर दिसंबर से लेकर मार्च आ चुका है, ठीक है, मार्च का अप्रैल आ चुका है। सो दिसंबर से अप्रैल तक सोचो मार्केट साइडवेज हो जाती है। आप कहते हैं मैंने छः लाख इन्वेस्ट किए थे और छः लाख ही रहने वाले हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। अरे दिक्कत क्यों नहीं है भाई, यहाँ से यहाँ तक का टाइम चला गया, आपका टाइम वैल्यू चली गई, छः महीने सात महीने चले गए, कौन काउंट करेगा इनको, ये भी तो बात आती है। तो यहाँ क्या हुआ आपको, एक्चुअल में यहाँ पे आपको हुआ लॉस। किस चीज़ का लॉस हुआ, आपकी टाइम वैल्यू का।
ठीक। दूसरी चीज़ है यहाँ पे इन्फ्लेशन नाम की जो चीज़ होती है ना, आज आपके जो छः लाख रुपए हैं, एक साल बाद आपके छः लाख की वैल्यू छः लाख नहीं रहने वाली है, उस पर सिक्स परसेंट का इन्फ्लेशन लगेगा जो कि अप्रोक्स थर्टी सिक्स थाउजेंड बैठ जाएगा, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड वैल्यू आपके छः लाख की कम हो जाएगी। ठीक है, थर्ड कंडीशन की बात करें, थर्ड कंडीशन यह है कि यहाँ पे आपने बाय किया था और यहीं से लुढ़क जाता अचानक से, आपको मौका ही ना मिलता निकलने का, तो आपको यहाँ पे ह्यूज लॉस दिखते कि भाई छः सौ रुपये का स्टॉक था पहली बात, और वो पाँच सौ पचास पे आ गया है, और आने के बाद में अब क्या है, अब कोई गारंटी नहीं है कितने टाइम तक ये साइडवेज पड़ा रहे, तो वहाँ पे आपको ह्यूज लॉसेज देखने के लिए मिलेंगे। एक तो डायरेक्ट लॉस देखने के लिए मिला आपको, उसी के साथ में आपको यहाँ पे इन्फ्लेशन भी देखने के लिए मिला, प्लस आपको अपनी टाइम वैल्यू भी जाती दिखाई दी, ये भी प्रॉब्लम यहाँ पे निकल कर आती है। सो इसी कारण मैं आपको कहना चाहूँगा, जब भी आपको ट्रेड भी लेनी हो तो आप क्या करेंगे, आप बेसिकली जैसी मार्केट यहाँ पे खुली, आपने देखा 200 डेज के ऊपर, आप एक लाइन खींचो, जो भी उसका प्राइस है, मान लीजिए 580 का मेरा प्राइस चल रहा है, सो मैं क्या करूंगा, 580 की मैंने पीई को सेल करो, ठीक, और 560 की पीई को बाय करो, और चुपचाप बैठ के वेट करो। क्या वेट करो, अगर ये मार्केट साइडवेज रह गई तब भी आप जीत जाओगे, साइडवेज मार्केट में भी आपको यहाँ पे प्रॉफिट होगा। ठीक, यहाँ पे विनिंग रेशियो 33% आपके साथ है। देन सेकंड कंडीशन, मार्केट ऊपर की तरफ चली गई, मैं तो कह ही रहा था कि ये स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा क्योंकि 200 डेज के ऊपर है, तो अप साइड मूवमेंट हुई, तो अप साइड मूवमेंट में भी 33% आपके चांस है जीतने के, जीत जाओगे, बहुत अच्छा, तालियां। थर्ड कंडीशन, मार्केट नीचे गिर गई, और नीचे गिर गई, एक लिमिट तक गिर गई तो भी लिमिटेड लॉस होगा, ठीक, लिमिटेड लॉस देखने के लिए मिलेगा। प्लस अगर ये बर्बादी हो गया, बिल्कुल नीचे गिर गया, तबाही मच गई, बिल्कुल पता नहीं क्या हो गया एसबीआई के अंदर, येस बैंक जैसा, उस कंडीशन में भी लॉस जो है ना, आपको जितना लॉस आपको पहले ही पता लग जाएगा। कमाल की बात देख रहे हो, ट्रेड लेने से पहले मुझे पता लग गया भाई मुझे 2000 का लॉस हो सकता है, मैक्स लॉस मेरा 2000 हो सकता है, ठीक है। जीतने के चांस 66% है मेरे, हारने के चांस 33% है मेरे, और मेरा मैक्सिमम लॉस 2-4 हज़ार जो भी मतलब इनका डिफरेंस होता होगा। इतनी इंफॉर्मेशन मिलने के बाद कि जीतने के चांस विनिंग रेशो 66, हारने के चांस, लॉस होने के चांस 33, ठीक, लॉस कितना हो सकता है, लॉस होने के चांस नहीं, लॉस कितना हो सकता है 2000 रुपए या 4000 रुपए या 20000 रुपए, बड़ी क्वांटिटी में कर रहे हो तो। प्रॉफिट कितना हो सकता है, प्रॉफिट कितना हो सकता है ये भी पता लग जाएगा कि भाई 20,000 का लॉस हो सकता है एक्सट्रीम और 10,000 का मेरा एक्सट्रीम प्रॉफिट हो सकता है, ये मेरा बीच का जो गैप था। ये चारों बातें, पांचों बातें पता लग गई, कितना जीतोगे, जीतने के चांस, हारने के चांस, लॉस कितना होगा इन प्राइस, इन रुपीज में प्रॉफिट कितना होगा, ये सारी बातें कहाँ पता लगती है मुझे ये बताओ, कौन से बिजनेस में पता लग जाती है? ट्रेड डालने से पहले ही कहाँ पता लग जाती है? मुझे बस इतना सा आंसर दे दो, अगर कोई जगह है ना नीचे कमेंट करके बताओ, मैं भी जानना चाहता हूँ यार, मैंने बहुत दिमाग लगाया, क्या कोई ऐसी जगह है कि मैं कोई बिजनेस चालू कर रहा हूँ, मुझे पहले ही पता लग जाए प्रॉफिट कितना होगा, मुझे पहले ही पता लग जाए लॉस कितना होगा, मुझे पहले ही पता लग जाए जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, मुझे पहले ही पता लग जाए लॉस होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। और फिर भी अगर कोई बेवकूफ़ मेरे सामने आके कह दे कि ये जुआ है, तो भाई मेरा तो दिमाग खराब होने वाला है। सच बता रहा हूँ, इतनी सारी कॉन्सेप्चुअल बातें समझने के बाद भी अगर मैं बोलूं कि मुझे काम नहीं करना share market में तो मेरे से बड़ा मूर्ख कोई काउंट नहीं होगा, मुझे पता है, ये मैं जानता हूं। मुझे अगर कभी कोई बिजनेस भी चालू करना पड़ा ना, मैं कभी नहीं करने वाला हूं कोई रियल बिजनेस सामने जो दिखता है प्रैक्टिकल। भाई मैं तो ये सिंपल सा भी गेम खेलूंगा ना, क्योंकि मैथमेटिकली मेरे सपोर्ट में है यार ये बच्चों वाला गेम भी कि भाई ये ले पकड़, मैंने इसको बेच दिया, बात खत्म, नुकसान होगा ना कोई बात नहीं, नुकसान देख लेंगे, कितनी बार नुकसान होगा, करा नुकसान कितनी बार होगा, वीकली पे पकड़ लेंगे, एक दिन नुकसान होगा, दो बार नुकसान होगा, तीन बार नुकसान होगा, इतनी भी फूटी किस्मत नहीं है। 66% चांस जीतने के ज़्यादा हमारे पक्ष में है। तो हर बार अगर आप करते रहोगे, अगर आप 100 बार ट्रेड कर रहे हो और 66 टाइम आप जीत रहे हो, 33 टाइम आप हार रहे हो और वन रेशो टू आपको दिखाई दे रहा है कि भाई 20 का लॉस हो सकता है, 10 का प्रॉफिट हो सकता है, तब भी आप प्रॉफिट में कुछ ना कुछ निकल ही जाओगे, डरने की कोई बात नहीं है। और लॉस भी होगा तो आपको एक्सपीरियंस दे के जाएगा कि क्यों मुझे लॉस हुआ। इतनी बातें समझने के बाद कोई आदमी कहे मुझे share market में काम नहीं करना, मैं तो अपनी खुद की परचून की दुकान खोलूंगा, मेरे मोहल्ले में बहुत चलती है, कर ले भाई तुम। मैं तो इतनी बात बोलना चाहूंगा। इतना सा कॉन्सेप्ट समझ में ना आया ना तो कुछ भी समझ में नहीं आने का। और आपने डिग्री पीएचडी कर रखी हो, आप डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, ये बातें समझ में आ जानी चाहिए मेरे हिसाब से मेरे भाई। इसमें तो कोई ऐसा रॉकेट साइंस है ही नहीं। कमाल की बात है, मुझे ये बातें किसी ने सिखाई नहीं है, मैं सच बता रहा हूँ। ये बातें खुद ब खुद एनालाइज करने में पता की है यार ये तो सही है यार गेम, ये बातें क्यों नहीं बताई जाती बुक्स के अंदर, ये लाइन क्यों नहीं बोली जाती कि share market में एक ऐसी जगह होती है जहां पे आपको कितने परसेंट तुम जीतोगे, हारोगे, प्रॉफिट कितना होगा, लॉस कितना होगा, पहले ही बता देते हैं, ट्रेड लेने से पहले ही बता देते हैं मेरे भाई, और क्या चाहते हो। और फिर भी लोग share market को जुआ बोलते हैं, गैम्बलिंग बोलते हैं, सट्टा बोलते हैं। मतलब कमाल की बात है। उन लोगों को या तो मुझे शक हो रहा है उनकी एजुकेशन के ऊपर कि पता नहीं कौन से फर्जी यूनिवर्सिटी से डिग्री ले रखी है, वरना उनको ये बातें कभी किसी ने बताई नहीं है कि मालिक एक ऐसी भी जगह है share market जहां पे आपको पहले ही पता लग जाएगा कि आपको कितने आएंगे, कितने जाएंगे, क्या बचेगा क्या नहीं बचेगा। और कमाल की बात क्या है, share market कभी भी बंद नहीं होगी। दूसरी बात, उल्टा यहाँ पे तो और भी ज्यादा स्टॉक्स आते जा रहे हैं। तीसरी बात, आपको फ्यूचर में काम करना है, आप डायरेक्टली इंडेक्स में काम करो। फ्यूचर में मैं तो कहता हूं काम ही मत करो, आप सीधा ऑप्शंस में काम करो। ऑप्शंस में हेजिंग पोजीशन बनाओ, बच्चों वाली स्ट्रेटजी भी लगाओगे ना तब भी यार तुम्हारे जीतने के चांस ज्यादा हैं। उसके अंदर क्यों काम नहीं करना चाहते हो, बस इतनी सी बात का मुझे आंसर बताओ। मैं तो मुझे बड़ा हैरान होता है यार सोच के कि इतनी सी बातें समझ में नहीं आती है क्या। कॉमन सी बात है। अब जैसे यहाँ पे देखें, रिलायंस को देखें, रिलायंस का सीन क्या है, यहाँ पे टच किया, अब टच करने पर फिर वही बात आ जाती है, आप कहोगे फिर से वही बात बता रहे हो, पर इसलिए बता रहा हूँ ताकि दिमाग की घंटी बजे। सोचो यहाँ मैं बाय करता रिलायंस को, तालियां ऊपर जा रहा है, तालियां, अरे वाह देखो मैंने नीचे बाय किया था जी 2400 पे, 2900 आ गया, तालियां, मोहल्ले में मिठाइयाँ बंटवा दी जाए। बट ऐसा नहीं होना चाहिए ना। आप खुद सोचो 33% चांस हुए जीतने के अगर आप केवल इक्विटी को बाय करके बैठे हो। 66% चांस होते कि आप हार जाते, नीचे गिर जाता तो भी हार जाते, लाइक 33 यहाँ वाले और 33 यहाँ वाले, तो दो कंडीशन में आप हार जाते ना। तो आप वो काम करो ना जिसके अंदर 66% होते चांस जीतने के। आप नीचे की पुट को बेचो और नीचे की पुट को बाय करो, ये मैं बच्चों वाली बातें बता रहा हूँ, बच्चों वाली बातें, पर फिर भी लोगों को नहीं पता। साइडवेज हुई मार्केट तब भी जीतोगे, ऊपर गई मार्केट तब भी जीतोगे, नीचे गिरी मार्केट तब भी आपको लॉस पहले से ही पता है कितना लॉस हो सकता है। टेंशन फ्री, बीपी फ्री, कोई प्रॉब्लम नहीं, लाइफ टाइम गेम प्ले कर सकते हो। एक एक लॉट से करके देख लो, क्यों गधे पे सवार होना है कि पूरी संपत्ति दाव पे लगा देनी है। एक लॉट से कर लो, छह महीने ट्राई करके देख लो, छह महीने में अगर आप जीतते जा रहे हो तो आपके दिमाग में बुद्धि चल जाएगी, हाँ यार बंदा सच बोल के गया, ठीक है। सो आई विश यार यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। देखो इतनी बातें मैं एक्सप्लेन कर सकता था मैथमेटिकली। देखो जो मैं समझ के आया, जो मुझे समझ में आया, नॉर्मल बिजनेस प्लस अपना share market कौन सा बेस्ट है, तो आंसर जब सामने दिख रहा है, लाइक किसी को भी दिख सकता है, उसको जब ये बातें समझाई जाएंगी, और अगर उसको समझ में नहीं आ रही है तो भाई मालिक माफ़ करो, गलत बंदे से मैंने पंगा ले लिया, गलती हो गई, आपके सामने video आ गई। बट जिसको समझ में आ गई हो भाई वो नीचे कमेंट करके बताना कि कॉन्सेप्ट समझ में आया या नहीं आया, क्या ये कॉन्सेप्ट कोई और भी आपको समझाता है इस तरीके से, ज़रा कमेंट करके बताना। किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है, कुछ भी है, तो वो क्या कर सकता है, इस नंबर पर, नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero, second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पर मैसेज कर सकते हो। प्लस अगर आप चाहते हो करेंसी मार्केट में काम करना तो ये मेरी वेबसाइट है, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाली हुई है मैंने, आप नीचे Explosive Trades डॉट इन नीचे मैंने वेबसाइट दी है, जाके कंटिन्यू ज्वाइन कर सकते हो। बाकी चीज़ें वहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएंगी, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट video के अंदर। एंड फिर से कहूँगा, माफ़ी चाहूँगा अगर मैंने किसी का टाइम पास कर दिया हो, बट अगर ये कॉन्सेप्ट सच में आपको समझ में आ गया, गेम समझ में आया थोड़ा बहुत, तो नीचे कमेंट करके ज़रूर जाना कि हाँ मुझे बातें समझ में आ गई।